हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हालचाल है? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे। मैं मोहित यादव, आपका दोस्त, आपका ट्यूटर, आपका शिक्षक, और मैं आपको पढ़ाता हूं जीव विज्ञान। मैं आपको क्या सब्जेक्ट पढ़ाता हूं? मैं आपको यहां पर पढ़ाता हूं जीव विज्ञान। और ये जो Batch है ये Uday Batch, Uday Batch हमारे Class 9 के प्यारे प्यारे बच्चों के लिए है। और यहां पर हम लोग जीव विज्ञान में जिस चैप्टर को यहां पर डिस्कस कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम है खाद्य संसाधनों में सुधार। ठीक है, तो मैं आपको यहां पर क्या पढ़ा रहा हूं? मैं आपको पढ़ा रहा हूं जीव विज्ञान। और ये जो जीव विज्ञान है, इस जीव विज्ञान में कौन सा चैप्टर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जिस चैप्टर को हम लोग आज पढ़ेंगे, जिसकी चर्चा आज हम लोग आपस में मिलकर के करेंगे, उस चैप्टर का नाम है बेटा खाद्य संसाधनों में सुधार। क्या नाम है? खाद्य संसाधनों में सुधार। ठीक है, और ये जो खाद्य संसाधनों में सुधार, ये जो चैप्टर है ये किस क्लास में है? तो ये नाइन्थ क्लास के बच्चों के लिए है, है ना। सभी को पता होगा क्योंकि ये जो Uday Batch है, Uday Batch for class nine student है ना, कक्षा नौवीं के बच्चों के लिए ये Batch है। और यहां पर हम लोग प्योर hindi में, है ना, प्योर hindi माध्यम में जो चैप्टर्स हैं उसको कवर कर रहे हैं, उसको पढ़ रहे हैं। और आज जिस चैप्टर को पढ़ रहे हैं वो खाद्य संसाधनों में सुधार, और ये इसका दूसरा लेक्चर है। कौन सा लेक्चर है बेटा? ये इसका दूसरा लेक्चर है जिसको हम लोगों को आज यहां पर कवर करना है। इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था खाद्य संसाधनों के बारे में कि जो भी फसल है, जो हम लोग खेती करते हैं, जो हमारे कृषि भाई है जो खेती करते हैं, तो वो जो खेती करते हैं उसमें जो फसल का उत्पादन है, उसकी जो पैदावार है, उसको हम लोग किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, है ना। और उसमें जो रोग लग जाते हैं, जो उसमें बीमारियां हो जाती हैं जीवाणुओं की वजह से, कवक की वजह से, कीटनाशक की वजह, तो उसमें क्या करते हैं हम लोग कीटनाशक का उपयोग करते हैं, है ना। जो इंसेक्ट होते हैं, कीड़े होते हैं, जो कीड़े मकोड़े जो हमारी फसल को बर्बाद करते हैं, तो उनको नष्ट करने के लिए हम लोग कीटनाशक का उपयोग करते हैं, ठीक है ना। तो ये भी हम लोगों ने पिछली क्लास में डिस्कस किया था। और इसके अलावा हम लोग सिंचाई के कौन-कौन से माध्यम को अपना सकते हैं, फसल की पैदावार को बढ़ाने के लिए जो अनाज का भंडारण है, जहां पर अनाज को स्टोर किया जाता है, उसको संग्रहित किया जाता है, तो उसको हम लोग किस तरीके से उसकी, उसका जो संरक्षण है उसको संग्रहित कर सकते हैं, जिससे कि उसको लॉन्ग टर्म के लिए, एक लंबे समय के लिए क्या किया जाए, उसको संग्रहित किया जा सके, ठीक है ना। और आने वाले भविष्य में, आने वाले समय में उसका हम लोग इस्तेमाल सही तरीके से कर सके। क्योंकि आपको पता है कि जब अनाज को स्टोर किया जाता है तो वहां पर बहुत सारी चीजें होती हैं। सबसे जो बड़ी समस्या होती है वो क्या होती है कि उसमें नमी लग जाती है, है ना। तो नमी से बचाने के लिए उसको सुखाना पड़ता है। और हम ये भी देखते हैं कि जिसमें हम अनाज को भर रहे हैं, जहां पर अनाज का भंडारण कर रहे हैं, तो वहां पर उसमें जिस बर्तन में या जिस जगह पर हम लोग अनाज को स्टोर कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं वहां पर कोई ऐसा खाली स्थान हो जिससे हवा या पानी वहां पे आ सके, जिसकी वजह से फिर उस अनाज में नमी लग सके, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें हम लोगों ने पिछली क्लास में डिस्कस करी थी। आज बेटा हम लोगों को जिस टॉपिक को यहां पर कवर करना है वो टॉपिक कौन से हैं? वो टॉपिक है बेटा पशुपालन के बारे में। किसके बारे में है? पशुपालन के बारे में है, ठीक है ना। जो हम लोग जानवरों को पालते हैं, चाहे वो भैंस, चाहे वो गाय हो, चाहे भैंस हो, है ना, बकरी हो, भेड़ हो, इनको हम लोग पालते हैं। तो ये पशुपालन किस तरह से किया जाता है, इनका संरक्षण किस तरह से हम लोग कर सकते हैं और इनसे मिलने वाले हम लोगों को लाभ क्या है, उसकी चर्चा हम लोग करेंगे। पशुपालन के साथ साथ यहीं पर मुर्गी पालन को भी समझेंगे, जिसको कुक्कुट पालन कहते हैं, ठीक है, अंग्रेजी में इसको पोल्ट्री फार्म कहते हैं, तो इसको भी हम लोग समझेंगे। वहीं जो मछली उत्पादन है, जिसको हम लोग मत्स्य उत्पादन या फिर हम लोग या फिर हम लोग मछली उत्पादन के नाम से जानते हैं, तो मछलियों का उत्पादन किस तरह से किया जाता है, और आपको पता है सबसे ज्यादा मात्रा में, सबसे ज्यादा मात्रा में मछली का उत्पादन किया जाता है। और वहीं लास्ट में हम लोग समझेंगे मधुमक्खी पालन के बारे में। तो ये जो चैप्टर हैं जो खाद्य संसाधनों में सुधार, इसमें जो ये टॉपिक्स हैं आज जो कवर करने वाले टॉपिक हैं वो ये सारे के टॉपिक हैं जिसको हम लोग आज की क्लास में क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कौन कौन से टॉपिक है बेटा? पशुपालन के बारे में है, ठीक है, मुर्गी पालन के बारे में है, मछली उत्पादन के बारे में है, और सबसे आखिरी टॉपिक जो होगा वो मधुमक्खी उत्पादन है। तो इसके बारे में हम लोग समझेंगे और देखेंगे, एक एक करके चीजों को यहां पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं बेटा पशुपालन की, अगर पशुपालन की बात करेंगे तो यहां पर किन किन चीजों का पालन किया जा सकता है। तो पशुपालन में हम लोग क्या देखते हैं, गाय, भैंस, बकरी, है ना, भेड़ का भी करते हैं, भेड़ को भी पालते हैं, उससे ऊन प्राप्त होती है, है ना। लेकिन यहां पर हम क्या देखेंगे कि जो खाद्य उत्पादन करने में, जो दूध उत्पादित करने में जिसकी भूमिका है, तो दूध के उत्पादन करने वाले जंतुओं में जो सबसे ज्यादा जिसकी भूमिका होगी वो बेटा गाय और भैंस, ठीक है ना। गाय और भैंस की जो दुग्ध उत्पादन में जो सबसे ज्यादा क्षमता होती है वो गाय और भैंस है। तो यहां पर हम लोग उसके बारे में चर्चा करेंगे। और मेनली हम लोग पशुपालन में किसके बारे में पढ़ते हैं, तो यहां पर जो पशुधन है, अच्छा इसको हम लोग पशुधन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पशुधन कहते हैं। क्यों? क्योंकि इससे हम लोगों को क्या होता है, धन की प्राप्ति होती है। हम लोग जानवरों को पालते हैं, ठीक है, उनका रखरखाव करते हैं, फिर उससे हम लोगों को क्या मिलता है, उससे हम लोगों को दूध मिलता है। तो ये दूध हम लोग भी अपने खाने पीने में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जब ये बहुत ज्यादा मात्रा में होता है तो इसको बाहर बाजारों में बेच दिया जाता है, है ना। तो इस प्रकार से जो है पशुओं से क्या होता है, धन की प्राप्ति हो रही है, क्योंकि इनसे जो मिलने वाला दूध है उसको हम लोग मार्केट में बेच देते हैं और उससे क्या आता है, पैसा आता है। इसीलिए यहाँ पर क्या बोला गया है, पशुधन बोला गया है, ठीक है। तो पशुधन की जो उचित देखरेख है, उनका आहार, उनका आ, खाने पीना क्या है, उनका भोजन क्या है, उनके प्रजनन की व्यवस्था क्या है, है ना, क्योंकि वो भी जनन करेंगे। तो इस इन सब चीजों का जो इनकी देख रेख है, जो पशुओं की देखरेख है, उनका आहार है, उनके प्रजनन की व्यवस्था है, इसका जो अध्ययन है, इन सब चीजों का सम्मिलित जो अध्ययन होता है उसी को बेटा क्या कहते हैं, पशुपालन कहते हैं। क्या कहते हैं? पशुपालन कहते हैं। इसके बेटा मुख्य उद्देश्य क्या क्या है? तो जो इसके उद्देश्य है वो आवास, उनके रहने का स्थान, उनका पोषण, उनका भोजन, उनका प्रजनन, जिससे वो अपनी जनसंख्या को क्या कर सके, लगातार बढ़ा सके, ठीक है ना। वहीं रोग उन्मूलन भी देखेंगे, क्योंकि इनमें भी क्या होते हैं, जीवाणुओं के द्वारा, विषाणुओं के द्वारा या फिर कवक के द्वारा क्या हो जाता है, रोग हो जाते हैं। तो उस रोग का उन्मूलन किस तरीके से किया जाएगा वो भी यहां पर पशुपालन में क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं, उसकी चर्चा करते हैं। तथा उचित आर्थिक उपयोग, है ना, आर्थिक उपयोग का मतलब कि जिससे हम लोग क्या आए, जिससे पैसा आए, क्या है, जिससे पैसा आए, तो वो आर्थिक उपयोग में सुधार करना, इन सारी की सारी चीजों में क्या होता है, सुधार करना। और इसी की, आ, इसी का जो अध्ययन है उस अध्ययन को हम लोग किसमें पढ़ते हैं, पशुपालन के अंतर्गत हम लोग इसको पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं। वहीं जब हम लोग ये देखेंगे कि जो खाद्य का उत्पादन है, खाद्य उत्पादन करने वाले जंतु कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक वो जो दूध का उत्पादन करते हैं और दूसरा वो जिनसे हम लोगों को मांस और अंडा मिलता है, ठीक है ना, जिनसे हम लोगों को मांस और अंडा मिलता है। अगर दूध उत्पादन करने वाले जंतुओं की बात करेंगे तो उसमें हमको गाय, भैंस, बकरी, ये सारे के सारे हमको जानवर यहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। और वहीं जब हम बात करेंगे मांस और अंडे उत्पादित करने वाले जंतुओं की बात करेंगे तो वहां पर हमको क्या मिल जाएगा, कुक्कुट। कुक्कुट का मतलब क्या है बेटा, मुर्गी। कुक्कुट का मतलब क्या है, मुर्गी पालन, ठीक है। वहीं बतख हो गया, भेड़ है, बकरी है, ठीक है ना, मछली है। अब बकरी, तो बकरी में अब यहां से तुमको अंडे की प्राप्ति तो नहीं होगी, लेकिन यहां क्या मिल जाएगा, बकरी का मांस, बकरे का मांस, बकरे का मांस खाया जाता है ना, तो मांस मिल जाएगा। भेड़ का यहाँ पर तुमको मांस मिल जाएगा, ठीक है ना। मछली जो कि जो खाने में अक्सर जो ऐसे लोग जो जलीय तटों की तरफ ज्यादा रहते हैं, जहां पर किनारे में जैसे समुद्र या नदियां होती हैं, तो वहां पर मछली का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है, है ना। हालांकि और भी कई जगह पर मछली का उत्पादन करते हैं, लेकिन जो ज्यादा मात्रा में मछली का उत्पादन किया जाता है या फिर ज्यादा मात्रा में जहां पर भोजन के रूप में मछली को लिया जाता है, वो कौन से इलाके होते हैं, वो तटीय इलाके होते हैं, जहां पर जिनके किनारों में क्या पाया जाता हो, समुद्र पाया जाता हो। तो ये सारी की सारी चीजें हैं। तो जो खाद्य उत्पादन करने वाले जो जंतु हैं, है ना, खाद्य उत्पादन करने वाले जो जंतु हैं उनको दो प्रकार की श्रेणियों में रखा गया है। पहला जो दूध का उत्पादन करते हैं और दूसरा जिनसे हम लोगों को मांस और अंडा मिलता है, ठीक है। तो यहां तक पॉइंट क्लियर है। आगे हम लोग जब बात करेंगे जो दूध उत्पादन करने वाले जो जंतु हैं, जब उसमें हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले हम लोग बेटा चर्चा करेंगे किसकी, गायों की विभिन्न नस्लों की। किसकी चर्चा करेंगे, गायों की विभिन्न नस्लों की, क्योंकि आपको पता है कि विभिन्न तरह की गाय हैं, ठीक है ना। और ये जो कई तरह की गाय होती हैं, जो गायों गायों में कई तरह की जो है किस्में पाई जाती हैं, कई तरह की नस्लें पाई जाती हैं, है ना। नस्लें मतलब अलग अलग प्रजाति की। तो इनसे क्या होता है, जो दूध उत्पादन की जो क्षमता है वो भी हर अलग अलग नस्ल की गायों में अलग अलग होती है, ठीक है। ये जो खाद्य पदार्थ के रूप में प्राप्त हम लोगों को दूध है, ठीक है, और खेती करने के लिए प्राप्त जो बछड़ों की जरूरत है, किसकी जरूरत है? खेती करने के लिए बछड़ों की जरूरत होती है और खाद्य पदार्थों के रूप में हमको दूध की जरूरत होती है। तो वो किस पर निर्भर है? गाय की विभिन्न प्रकार की नस्लों पर निर्भर होता है। किस किस प्रकार की नस्लें यहाँ पर मिल जाएंगी? यहाँ पर बेटा हम लोगों को शुष्क नस्लें मिल जाएंगी, ठीक है, और दुधारू नस्लें मिल जाएंगी। दुधारू नस्लों का मतलब क्या है कि जिनमें जो है दूध को उत्पादन करने की जो क्षमता है वो क्या होगी, बहुत ज्यादा होगी। क्या होगी? बहुत ज्यादा होगी, ठीक है ना। वहीं ऐसी भी गायें होंगी, ऐसी नस्ल वाली भी गाय होंगी जिनमें दोनों लक्षणों वाली नस्लें हम लोगों को मिलेंगी, ठीक है। तो कुछ हैं जो शुष्क नस्ल वाली हैं, कुछ जो दुधारू नस्ल वाली हैं और कुछ जिनमें दोनों प्रकार की नस्लें पाई जाती हैं। अगर हम शुष्क नस्ल वाली गायों की चर्चा करेंगे तो बेटा ये काफी मजबूत होती हैं। कैसी? शरीर से कैसी होती है? काफी ज्यादा मजबूत होती है। और इस नस्ल के जो बैल हैं वो बैलगाड़ी खींचने के काम आते हैं। हमने आपको बताया था खेती करने के लिए क्या चाहिए आपको, बछड़े चाहिए, और ये किस रूप में प्रयोग आते हैं, तो बैलगाड़ी खींचने के काम में आते हैं। हल चलाने में क्या किया जाता है, आगे बैलों को बांध दिया जाता है, उसमें ये प्रयोग में आते हैं, क्योंकि ये शरीर से क्या होते हैं बेटा, बहुत ज्यादा मजबूत होते हैं। तो जब ये शरीर से बहुत ज्यादा मजबूत होंगे तो इनसे शारीरिक श्रम लिया जाएगा। वहीं कुछ ऐसी गायों की जो है नस्लें भी आती हैं जो शरीर से मजबूत तो होती ही है, है ना, या फिर उतनी ज्यादा मजबूत नहीं होगी, लेकिन वो क्या करेंगी, जो दूध उत्पादन करने की जो क्षमता है वो इनमें बहुत ज्यादा होगी। तो कुछ ऐसी गायें हैं जिनको हम लोग शुष्क नस्लों में रखते हैं, जिनका शरीर काफी मजबूत होता है और ये उसी श्रम के अकॉर्डिंग, श्रम के अनुसार इनका प्रयोग किया जाता है। लेकिन जब हम बात करते हैं दुधारू नस्ल वाले गायों की, तो ये जो गाय हैं इनमें क्या होता है, अधिक दूध देने वाली जो गाय हैं वो होती हैं, तो यहाँ पर जो दूध देने की मात्रा है वो क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। और इसके अलावा जो बैल हैं वो हल चलाने के भी काम आएंगे, है ना, बैलगाड़ी खींचने के भी काम आएंगे, बोझा ढोने के भी काम आएंगे, क्योंकि शरीर से भी अब ज्यादा दूध अगर इनको देना है, ज्यादा दूध का अगर गायों को उत्पादन करना है, तो अब ऐसा तो नहीं है कि वो शरीर से बेचारी बहुत पतली दुबली होंगी, है ना। अब शरीर से एकदम बहुत पतली दुबली हो और दूध वो दे रही हो 20 लीटर 30 लीटर दे रही हो, ऐसा हो सकता है? नहीं। ज्यादा दूध का उत्पादन करने के लिए उनको शरीर से भी क्या होना पड़ेगा, मजबूत होना पड़ेगा। तो वो गाय जो शरीर से मजबूत होती है और दूध भी ज्यादा देती हैं, तो दूध तो अधिक दे ही रही है और शरीर से मजबूत होने की वजह से उनका उपयोग बैलगाड़ी खींचने में या फिर बोझा ढोने में भी कर लिया जाता है। कुछ ऐसी नस्लें भी होती हैं जिनमें ये दोनों क्वालिटियां ज्यादा होती हैं।
शरीर से भी बहुत ज्यादा मजबूत हैं और दूध भी ज्यादा मात्रा में देती हैं। तो इन नस्लों में जो गाय हैं वो अधिक दूध तो देती ही देती है, साथ साथ में क्या करती हैं, जो बैल हैं वो हल जोतने के काम में या फिर माल ढोने के काम में भी उपयुक्त आते हैं, ठीक है ना। तो ये बेटा क्या है, ये कुछ विभिन्न प्रकार की नस्लें हैं, जैसे कि शुष्क नस्लें हैं, दुधारू नस्लें हैं और फिर दोनों लक्षणों वाली नस्लें हैं, जिनका उपयोग उनकी क्षमता के अनुसार वहां पर किया जाता है। अगर वे सिर्फ शरीर से ज्यादा मजबूत हैं तो उनका उपयोग फिर खेती में लिया जाएगा। अगर वो ऐसे ही हैं जिनको जो शरीर से तो मजबूत हैं लेकिन उनकी क्वालिटी क्या है कि वो दूध बहुत ज्यादा देती है, तो उनका उपयोग कहाँ किया जाएगा, उनका उपयोग आर्थिक उपयोग में उनको लाया जाएगा। आर्थिक उपयोग में लाने का मतलब क्या है कि ऐसी गायों से क्या किया जाएगा, दूध ज्यादा से ज्यादा मात्रा में प्राप्त किया जाएगा और फिर उसको मार्केट में, बाजार में उसको क्या किया जाएगा, बेचा जाएगा, ठीक है। वही कुछ और अन्य तरह की भी गाय हैं, जैसे कि जो दुधारू गाय है, अगर हम उनकी नस्ल की चर्चा करेंगे वो किस किस नस्लों की होती है। जो दुधारू गायों की जो भारतीय नस्लें हैं, जो भारतीय नस्लें हैं, अगर इसकी चर्चा करेंगे तो आपको यहां पर कुछ दो तरह की गाय दिख रही हैं, ठीक है। अब जिसमें ये जो गाय है देखो ये शरीर से मजबूत है, और जो ये वाली आपको दिख रही है ये शरीर से भी मजबूत है, और इनमें देखो कितनी ज्यादा मात्रा में इनके में जो थन है उसमें दूध की मात्रा बहुत ही ज्यादा है। तो ये सब क्या है, दुधारू गाय हैं। क्या है, दुधारू गाय हैं जो शरीर से भी मजबूत हैं, कुछ शरीर से कम मजबूत हैं लेकिन ये भी दूध ज्यादा मात्रा में देती हैं। तो इसमें कौन कौन सी कैटेगरी आ जाएंगी, इसमें आ जाएगा लाल सिंधी गाय आ जाएगी, साहीवाल गाय आ जाएगी और गिर। ये तीन श्रेणियां ऐसी हैं जो भारत में, जो भारत में हमारे भारत देश में दुधारू गायों की नस्लें हैं, ठीक है ना। अगर लाल सिंधी की चर्चा करेंगे तो ये जो नस्ल है, यह जो नस्ल है ये मध्यम आकार की होती है, लाल रंग की होती है, इसीलिए इनका नाम लाल सिंधी है। वह गहरे हल्के रंग के इसमें क्या पाए जाते हैं, धब्बे पाए जाते हैं। अगर साहीवाल की बात करेंगे तो ये जो साहीवाल है ये नस्ल बड़े आकार की व भारी शरीर वाली गाय होती है। जैसे कि ये जो आप यहां पर चित्र देख रहे हो तो ये कौन सी है, ये साहीवाल है। ये कौन सी गाय है बेटा, कौन सी है ये, ये साहीवाल है, ठीक है। अगर गिर की चर्चा करोगे तो ये जो नस्ल है ये मोर, ये मूल रूप से गिर वाले वनों में पाई जाती है, और ये जो गिर के वन है ये कहाँ पाए जाते हैं, ये गुजरात में पाए जाते हैं। इसका मतलब जो ये गाय है, जो गिर नस्ल वाली गाय है, ये कहाँ पाई जाएंगी, ये अधिकांशतः ये गुजरात में आपको मिलेंगी, ठीक है ना। यह जो नस्ल है ये भी मध्यम आकार की है और बहुत अच्छा दुग्ध उत्पादन करने में मदद करती हैं, ठीक। तो ये क्या है, ये कुछ भारतीय नस्ल वाली दुधारू गाय हैं जो दूध भी ज्यादा मात्रा में देती हैं और इनका शरीर या तो मध्यम आकार का होगा या फिर इनका शरीर भारी होगा। अगर भारी शरीर है तो वो क्या हो जाएगा, साहीवाल हो जाएगा, ठीक है।
वही जब हम चर्चा करेंगे तो हम यहाँ पर देखेंगे कि ये जो दुग्ध काल में दुग्ध उत्पादन है कितना हुआ है, कौन सी गाय, कौन सी गाय ज्यादा मात्रा में दूध का उत्पादन करती है, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा दुधारू गाय की नस्ल दी गई है, यहाँ पर औसत दुग्ध उत्पादन दिया गया है लीटर में, कितने लीटर दूध उत्पादन करती हैं और ये दिन की बात की गई कितने दिनों में कितना करती हैं। अगर हम बात करेंगे बेटा सबसे पहले साहीवाल गाय की चर्चा करेंगे, जो कि अभी हमने आपको चित्र दिखाया था साहीवाल गाय का। देखो ये वाली जो गाय है ये कौन सी है, ये साहीवाल है। तो अगर हम बेटा साहीवाल की चर्चा करेंगे तो साहीवाल 2080 लीटर दूध देती है। कितना देती है? 2080 लीटर दूध देती है। कितने दिनों में? 300 दिनों में, ठीक। अब कुछ हम लोग विदेशी गायों की चर्चा करते हैं, क्योंकि साहीवाल गाय कैसी है? भारतीय है। साहीवाल गाय कैसी है? भारतीय है, ठीक है ना। अगर हम कुछ विदेशी गायों की चर्चा करेंगे जिसमें आ जाएगा होल्स्टीन फ्रोजियन और फ्रिशवॉल, ये दो कैसी हैं? ये दो विदेशी नस्ल वाली गाय हैं। अगर हम बात करेंगे फ्रोस्टीन और फ्रोजियन की तो ये कितना दूध दे रही है बेटा? 16,000 लीटर। कितना दे रही है? 16,000 लीटर। कितने दिनों में? 365 दिनों में। कितने दिनों में? 365 दिनों में। वहीं जब बात करोगे फ्रिश वॉल की तो ये कितना दे रही है? 5000 लीटर। कितना दूध दे रही है? 5000 लीटर। कितने दिनों में? 326 दिनों में, ठीक। तो जो भारतीय नस्ल वाली गाय है वो दे रही है दो हजार, दो हजार आठ सौ लीटर, ठीक। और जो ये फ्रिश वॉल है ये दे रही है 5000 लीटर, और सबसे ज्यादा जो दे रही है वो दे रही है 16000 लीटर। और वो कौन सी है? कौन सी है वो? वो है होल्स्टीन फ्रोजियन। कौन सी है? होल्स्टीन फ्रोजियन, जो कि 365 दिनों में 16000 लीटर जो है दे रही है, ठीक है। आगे अगर हम लोग देखेंगे, अगर आगे देखेंगे तो फिर जैसा कि अभी हमने आपको बताया, हम लोगों ने यहां पर देखा, अभी हम लोगों ने यहां पे देखा कि जो भारतीय नस्ल वाली गाय है वो सिर्फ कितना दे रही है? 2800 लीटर दूध यहां पर दे रही है। वहीं जो विदेशी नस्ल वाली गाय है वहां पर क्या है, दूध की मात्रा बहुत ज्यादा है, कहीं 5000 तो कहीं 16000। तो 16000 अपने आप में बहुत ज्यादा अमाउंट होता है ना, 16000 लीटर जो। तो इसलिए हम जरा ये भी देखेंगे कि जो विदेशी नस्ल वाली गाय है, जो विदेशी नस्ल वाली जो गाय है ये, ये कौन-कौन सी हैं? तो गायों की जो विदेशी नस्ल है जो कि सफलतापूर्वक भारत में संकरण के लिए प्रयोग की गई। संकरण का मतलब क्या है? संकरण का मतलब ये होता है बेटा कि एक हमने कल पिछली क्लास में भी इसकी चर्चा करी थी कि अगर कोई ऐसी फसल है या कोई ऐसी गाय है जो गाय कैसी है, भारी शरीर की है, ठीक, और दूसरी गाय वहां पर कैसी है जो दूध ज्यादा दे रही है, तो हम क्या करेंगे, जो गाय जिसका शरीर बहुत ज्यादा भारी है, जिसका शरीर बहुत ज्यादा मजबूत है, उसका जीन निकाल लेंगे और जो दुधारू गाय है उसका जीन निकाल लेंगे और दोनों का जीन आपस में क्या कर देंगे, मिक्स कर देंगे, ठीक। तो उस उस जीन को मिक्स करने से अब जो गाय यहां पर आएगी वो कैसी होगी, वो शरीर से भी भारी होगी और दूध उत्पादन भी ज्यादा करेगी, ठीक। तो इस तरह से जब क्या करते हैं, किसी एक गाय का जो जीन है वो किसी दूसरी गाय के जीन में जब उसको ट्रांसफर करा देंगे तो इस प्रक्रिया को क्या बोलेंगे, संकरण बोलेंगे। इस प्रक्रिया को क्या बोलेंगे, संकरण बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा, इस प्रक्रिया को संकरण बोलेंगे, ठीक है ना। जैसे अगर हम लोग बात करेंगे विदेशी गायों की, तो एक गाय है जर्सी। कौन सी गाय है, जर्सी। ये कहां पाई जाती है, ये पाई जाएगी अमेरिकी प्रायद्वीप में। कहां पर, अमेरिकी प्रायद्वीप में जर्सी की मूल नस्ल होगी। और जो गाय सबसे ज्यादा दूध दे रही थी वो कौन सी थी, होल्स्टीन फ्रोजियन। कौन सी थी, होल्स्टीन फ्रोजियन। और ये जो गाय है ये कहां पाई जाती है, ये हॉलैंड की मूल नस्ल है। कहां की नस्ल है ये, हॉलैंड की, ठीक है। वहीं एक और विदेशी प्रजाति है जिसको हम लोग बोलते हैं ब्राउन स्विस। क्या कहते हैं, ब्राउन स्विस। ये कहां की मूल नस्ल है, ये स्विट्जरलैंड की है। ये कहां की है, ये स्विट्जरलैंड की है। ये जो दूध देने वाली है और ये भार ढोने वाली नस्लें हैं। तो ये दोनों का लक्षण एक साथ कैसे आया कि ये दूध भी ज्यादा मात्रा में दे और ये भार ढोने में भी उपयुक्त हो। किसकी वजह से, संकरण की मदद से। किसकी मदद से, संकरण की मदद से। संकरण में हमने आपको क्या बताया कि जो दूध देने वाली गाय है इसका जीन किसमें ट्रांसफर कर दो, जो भार ढोने वाली गाय में है। तो अब हमको जो जीन ट्रांसफर से एक जीन जो हम लोगों ने कहीं से उठाया और दूसरी गाय में उसको डाल दिया, अब वो जब एक नई उससे जो बछड़ा पैदा होगा, है ना, वो कैसा होगा कि वो शरीर में ज्यादा भारी होगा, उसमें दोनों क्वालिटियां होंगी, है ना। इससे जो गाय आएगी तो इसमें दोनों क्वालिटियां होंगी, जो शरीर से भी भारी होंगी और दूध का उत्पादन भी ज्यादा मात्रा में करेंगी। तो ये किसकी वजह से होता है, ये संकरण की वजह से होता है। तो संकरण नस्लें कौन कौन सी हैं, ऐसी कौन कौन सी नस्ल है जिसमें क्या कराया गया है, संकरण कराया गया है, और संकरण कराने से हमको वहां पर, संकरण कराने से हमको क्या मिला है, संकरण कराने से हमको वो नस्ल प्राप्त हुई है। तो कौन कौन सी नस्ल है वो, एक है करन स्विस, दूसरी करन फ्राइज और तीसरी फ्रिज वॉल, ठीक। फ्रिज वॉल के बारे में हम लोगों ने अभी यहां पर देखा था।
ये देखो, है ना, फ्रिसवॉल। तो ये फ्रिसवॉल जो गाय आई है ये कहां से आई है, किसके परिणाम स्वरूप, संकरण के परिणाम स्वरूप, है ना, किसके परिणाम स्वरूप बेटा, संकरण के परिणाम स्वरूप, ठीक है। जो करन स्विस है, ये करन स्विस कौन कौन सी गाय के संकरण से बनी है, तो ब्राउन स्विस और साहीवाल, ब्राउन स्विस और साहीवाल। ब्राउन स्विस कहां है, ये ब्राउन स्विस गाय कहां पाई जाती है, स्विट्जरलैंड में। कहां पाई जाती है, स्विट्जरलैंड में। तो स्विट्जरलैंड की गाय ब्राउन स्विस, इसका जीन उठाया गया। और साहीवाल, साहीवाल गाय कहां पाई जाती है, भारत में, है ना। तो साहीवाल के गाय के जीन में क्या करा दिया गया, इस ब्राउन स्विस जो कि स्विट्जरलैंड में थी, तो है ना, उसका जीन साहीवाल के जीन में क्या करा दिया गया, उसको एंटर करा दिया गया। और उससे जो एक नई हमको नस्ल प्राप्त हुई वो कौन सी है, करन स्विस, ठीक है। इसी तरीके से करन फ्राइज, ये थारपारकर और हॉलस्टीन, हॉलस्टीन और थारपारकर की क्या है, संकर नस्ल है। वही जो फ्रिज वॉल है ये होल्स्टीन फ्रोजियन और साहीवाल, होल्स्टीन फ्रोजियन ये जो हॉलैंड में थी और साहीवाल जो अपने भारत देश में थी। क्या कराया गया, संकर कराया गया और वहां से हमको संकर नस्ल वाली गाय मिली और उसका नाम क्या रखा गया, उसका नाम रखा गया फ्रिज वॉल, ठीक है। तो यहां पर हम लोग जिस पॉइंट को देखेंगे वो क्या है, वो है भैंसों की उन्नत नस्लें, ठीक है ना। क्या है, भैंसों की उन्नत नस्लें। गायों के बारे में हम लोगों ने देख लिया कि जो गाय हैं वो मजबूत शरीर की भी होती हैं, कुछ ऐसी नस्लें होती हैं और कुछ ऐसी नस्लें भी हैं जो दुधारू गाय होती हैं। उसमें भारत की जो दुधारू गायों की नस्लें उसके बारे में देख लिया, ठीक है, जो विदेशी नस्लें उसके बारे में देख लिया, संकर नस्ल के बारे में देख लिया। अब देखते हैं भैंसों के बारे में, ठीक है। तो जो भैंसों की उन्नत नस्लें हैं इनके बारे में जब हम लोग देखेंगे तो जो देसी भैंस है वो लगभग कितना लीटर दूध देती है बेटा, 1500 लीटर। कितना देती है दूध, लगभग 1500 लीटर दूध वो देती हैं, ठीक है ना, एक ब्यात में एक बार में, ठीक। अब जो भैंसों में एक नस्ल है जिसका नाम है मेहसाना, क्या नाम है बेटा, मेहसाना। तो जो मेहसाना नस्ल है ये कहां पाई जाती है, ये गुजरात में पाई जाती है और ये 1200 से लेकर के 2500 लीटर तक, 1200 से लेकर के 2500 लीटर तक दूध देती है एक ब्यात में, ठीक। और एक नस्ल है जिसका नाम है सुरती, क्या नाम है, सुरती। एक नस्ल था जिसका नाम है मेहसाना और एक नस्ल है जिसका नाम है सुरती। ये कितना देती है, 1600 से 1800 लीटर दूध देगी एक वर्ष में, ठीक है ना। वहीं एक वर्ष में ये कितना देगी? 1200 से 2500 लीटर। कौन? मेहसाना, जो कहां पाई जाती है? गुजरात में। वही जो सुरती है ये 1600 से 1800 लीटर दूध देगी एक बार में, एक वर्ष में। कब? एक वर्ष में, ठीक है। और इसमें जो वसा है, वसा कितना होता है? लगभग 8 से 12% इसमें वसा पाया जाता है, ठीक। भारत में, हमारे भारत देश में जो दूध का जो मुख्य स्रोत है वो कौन है? भैंस, ठीक है ना। कि जो सबसे ज्यादा दूध और सबसे ज्यादा मात्रा में दूध उत्पादन के लिए जो प्रयोग में लाई जाने वाला जो पशु है वो कौन है? भैंस है। और भैंस की जो उन्नतशील नस्लें हैं जो कि हमारे देश में हैं वो कौन कौन सी हैं? एक तो हो गई मुर्गा, मुर्रा भैंस, है ना, कौन सी हो गई? मुर्रा भैंस हो गई। दूसरी नीली भैंस, फिर तराई भैंस, फिर मेहसाना। मेहसाना के बारे में यहां भी आप लोगों ने डिस्कस किया था, ठीक। इसके बाद हो गई भदावरी, इसके बाद हो गई सुरती। सुरती के बारे में हम लोगों ने यहां पर भी पढ़ा था, ठीक है ना। इसका मतलब ये मेहसाना और सुरती क्या है? बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। और इसके बाद एक आखिरी आ जाएगी जाफराबादी, ठीक। तो ये कहां पाई जाती है? हमारे भारत देश की जो है नस्लें हैं, किसकी? भैंसों की। वहीं अगर हम बात करेंगे मुर्रा भैंस की, किसकी बात करेंगे? अगर हम लोग मुर्रा भैंस की बात करेंगे बेटा तो कुछ आकार में इस तरीके से दिखती है चित्र में, ठीक है ना। एकदम काली भैंस है, भैंसे वैसे भी अक्सर सब लगभग लगभग कैसी है? काली है, ठीक है ना। लेकिन ये कुछ ज्यादा ही काली है, ठीक है। कैसा रंग है इसका? काला स्याह रंग। कैसा है? काला स्याह रंग, काला रंग है, ठीक है ना। इसके जो सींग हैं, जो इसके सींग हैं वो चमकदार हैं और मुड़े हुए हैं। आप अगर यहां पर देख पा रहे हो इसके सींग ऐसे कैसे हैं, इस तरीके से ऐसे मुड़े हुए हैं, ठीक है ना। तो इसके मुड़े हुए सींग हैं। कहां पाई जाती है बेटा? दिल्ली में मिलेगी तुमको, हरियाणा में मिलेगी और पंजाब के दक्षिणी भाग में ये मिल जाएगी। वहीं अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करेंगे, यूपी की, तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ ये हरियाणा और दिल्ली में, तो ये यहां पर हम लोगों ने पहले ही मेंशन कर लिया है, ठीक है। तो इसका मतलब ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब और हरियाणा वाले भाग में ये मुर्रा भैंस मिल जाएगी, जो आकार में काफी बड़ी होती है। और अगर इसके प्रति ब्यात दूध उत्पादन की बात करेंगे तो एक ब्यात में ये लगभग 2000 से 2500 लीटर तक दूध देती है, ठीक। तो ये भारत की मुर्रा गैस, मुर्रा भैंस है जो कहां पर पाई जाती है? दिल्ली, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, ठीक है ना, और पंजाब में ये आपको मिल जाएगी, ठीक। अब इनमें कुछ रोग भी हो जाते हैं, कुछ बीमारियां हो जाती हैं, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? पशु रोग कहते हैं। क्या कहते हैं जिसको हम लोग क्या कहते हैं? जिसको हम लोग पशु रोग कहते हैं। ये पशु रोग किसकी वजह से हो जाते हैं? ये किसी न किसी परजीवी की वजह से हो जाते हैं, जो कि संक्रामक या फिर असंक्रामक रोग उत्पन्न करते हैं, ठीक है। ये रोग उत्पन्न जो करते हैं, इसमें कौन-कौन से रोग हो सकते हैं ये, और कौन-कौन से उत्पन्न करने वाले जो है जीवाणु या कवक हो सकते हैं। तो ये ए नंबर पे आप यहाँ देखोगे जीवाणुओं के द्वारा उत्पन्न रोग हैं, वहीं बी नंबर पे आप यहाँ पर देखोगे कवक के द्वारा, फंजाई के द्वारा उत्पन्न रोग हैं, ठीक है ना। और ये जीवाणु और कवक ही हैं जो ज्यादा मात्रा में क्या करते हैं, पशुओं में रोग उत्पन्न करते हैं। अगर हम जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न रोग की, की बात करेंगे तो एक हो जाएगा फाउल पॉक्स, ठीक है ना, जिससे जो प्रभावित जंतु है वो क्या है, पोल्ट्री पक्षी है। रोग के लक्षण की बात करेंगे तो वार्ड जैसे चकत्ते इसमें पड़ जाते हैं। अगर हम क्षय रोग की बात करेंगे, क्षय रोग भी जीवाणु के माध्यम से होगा। ये किसमें होता है, मवेशी और पक्षी में हो जाएगा। और इसमें रोग का लक्षण क्या है, जो इनके फेफड़े होते हैं वो फेफड़ों में वहां पर क्या आ जाएगा, दिक्कत हो जाएगी और इन जानवरों को बुखार आने लगेगा। वहीं जो तीसरी बीमारी है वो क्या है, रिंडर पेस्ट है। ये रिंडर पेस्ट भी मवेशी और पक्षियों में होती है। अगर हम रोग के लक्षण की बात करेंगे तो आंखें और नाक से स्राव निकलने लगता है, कुछ ना कुछ चिपचिपा पदार्थ, ठीक है ना, बुखार आ जाता है और दस्त भी इनको जानवरों को आ जाता है, ठीक है। वही जब हम चौथे रोग की बात करेंगे जो जीवाणुओं के द्वारा होता है तो वो है सालमोनेलो, साल, साल्मोनेलोसिस। और ये किसके द्वारा होता है, मवेशी के द्वारा होता है। और रोग के लक्षण इसमें क्या होते हैं, बुखार और दस्त होते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बीमारियां हैं जो किसके द्वारा होती हैं, जीवाणुओं के द्वारा होती हैं। वही कवक के द्वारा अगर होने वाली बीमारी देखेंगे तो वो है एस्परजिलोसिस। क्या है, एस्परजिलोसिस। और ये बीमारी कहाँ होती है, तो ये अक्सर मुर्गियों में होती है और पोल्ट्री पक्षियों में होती है, ठीक है। रोग के लक्षण क्या है, रोग के लक्षण होते हैं त्वचा पर कवक और फफूंदी की वृद्धि से हो जाते क्या है, इनमें चकत्ते पड़ जाते हैं, ठीक है ना। त्वचा पर कवक व फफूंदी की वृद्धि से क्या होता है, चकत्ते पड़ जाते हैं, ठीक। तो ये कुछ क्या है, ये पशु रोग हैं जो किसके माध्यम से होते हैं, या तो कवक के माध्यम से होंगे या फिर जीवाणुओं के माध्यम से होंगे, ठीक है। तो ये हम लोगों ने पशु रोग की भी यहां पर चर्चा कर ली। अब हम बात करते हैं कि जो पशु हैं वो बीमार पशु के सामान्य लक्षण क्या हो सकते हैं। जो पशु बीमार हो गए हैं किसी ना किसी रोग की वजह से, उनमें सामान्य लक्षण क्या हो सकते हैं, तो उनके जो कान और होंठ हैं उसके नीचे क्या हो, हो, वो क्या हो जाते हैं, वो लटक जाते हैं, मतलब कान और होंठ उनके नीचे की तरफ लटक जाते हैं, ठीक है ना। मुख से लार आने लगती है, दूध जो उत्पादन जो मेन काम है वो क्या हो जाता है, घट जाता है। अगर वो अंडे दे रहे हैं तो वो कम अंडे देने लगते हैं, उनके कार्य क्षमता में बेटा कमी आ जाती है, उनकी जो कैपेसिटी होती है कार्य को करने की, या जैसे अगर हम ही हैं, अगर मान लो अगर मनुष्य ही है, अगर वो बीमार हो गया है ना, या हम अगर बीमार हो गए तो जो हमारा काम है पढ़ाना है ना, वो फिर क्या उतनी एफिशिएंसी से हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, है ना, उतनी एफिशिएंसी से वो काम नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि तबीयत नहीं सही है, है ना, बीमार है। तो जब कोई पशु हो या कोई मनुष्य हो, अगर वो बीमार है तो उसके कार्य क्षमता में, उसकी जो वर्किंग कैपेसिटी है, जो कार्य क्षमता है, उसमें क्या आ जाती है, उसमें कमी आ जाती है, ठीक है। और अगर वो अंडे देते हैं तो अंडों का उत्पादन भी कम हो जाएगा, अगर वो दूध देते हैं तो दूध का उत्पादन भी क्या हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है ना। अब बीमार हैं इसलिए वो खाना पीना क्या कर देंगे, बंद कर देंगे और अक्रियाशील हो जाएंगे, मतलब एक्टिव नहीं रह पाएंगे। क्यों? थोड़ी थकान रहेगी, लेजीनेस रहेगी, बीमार रहेंगे इस वजह से, ठीक है ना। अगर वो जानवर गोबर करते हैं तो उनका गोबर कैसा हो जाएगा, पतला हो जाएगा। और अगर और हल्की सी भी ठंड, हल्की सी भी हवा या हल्की सी भी ठंड में क्या हो जाएंगे, वो ठिठुरने लगेंगे। जैसे अगर अभी के समय या गर्मियों में भी अगर जैसे बुखार होता है तो बुखार होता है तो अगर फैन चल रहा हो, पंखा अगर चल रहा हो तो कैसा लगता है, सर्दी सी लगती है ना। तो जब फीवर होता है तो पंखा बंद कर देते हैं, चाहे भले गर्मी ही क्यों ना हो, है ना। तो उसी तरीके से क्या होगा, अगर हल्की सी भी ठंड पड़ेगी तो ये बेचारे जानवर क्या करने लगेंगे, ठिठुरने लगेंगे, इनको ठंड बहुत ज्यादा लगेगी। क्यों? क्योंकि ये बीमार है। तो ये कुछ सामान्य लक्षण है, जब कोई पशु क्या हो जाता है, बीमार हो जाता है, तो उसके ये कुछ सामान्य लक्षण होते हैं। अब इन रोगों से बचा कैसे जा सकता है, इन रोगों से बचाव क्या क्या किया जा सकता है? पशुओं को अच्छे, स्वच्छ और वायवीय स्थान में रखें, ठीक है ना, वायवीय स्थान में रखें। इनका जो पोषक भोजन है वो इनको दिया जाए और जल कैसा दिया जाए, स्वच्छ जल दिया जाए, ठीक है ना। पशुओं को नियमित रूप से नहलाया जाए, है ना, क्योंकि साफ सफाई रहेगी। अगर ना, अगर नहाएंगे धोएंगे तो जो जीवाणु हैं या जो कवक हैं वो इनमें बीमारियां जल्दी नहीं फैला सकते हैं, ठीक है ना। तो इनको नहलाया जाए नियमित रूप से, नियमित रूप से इनका टीकाकरण किया जाए, ठीक है। पूर्ण अपशिष्ट निस्तारण किया जाए। जो गाय गोबर देती है या आगे आगे हम लोग पढ़ेंगे मुर्गी पालन में, तो वो अंडे देने के बाद जो वहां पर जो और भी गंदगी फैलती है, जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, उसका क्या किया जाए, निस्तारण किया जाए, उसको वहां से हटा दिया जाए, वहां पर साफ सफाई रखी जाए, ठीक है ना। उचित हाइजीन और परजीवियों का निराकरण किया जाए। कीटनाशी का छिड़काव भी किया जाए, जहां पर इन जानवरों को रखा गया है वहां पर कीटनाशी का छिड़काव किया जाए, जिससे कि जो कीड़े मकोड़े हैं वो इनको नुकसान ना पहुंचाएं और हमारे पशु क्या ना हो पाए, बीमार ना हो पाए, ठीक है। और आवश्यकता पड़ने पर इनको पशु चिकित्सक से भी सलाह लेनी चाहिए। जो लोग पशुपालन करते हैं, जो ज्यादा मात्रा में पशुपालन कर रहे हैं या एक या दो पशुओं को भी पाल रहे हैं, तो उनको नियमित रूप से उन पशुओं का भी क्या कराना चाहिए, हेल्थ चेकअप कराना चाहिए, उनकी स्वास्थ्य का चेकअप कराना चाहिए। और पशुओं की स्वास्थ्य का चेकअप कौन करेगा, तो वो पशु चिकित्सक होगा। कौन होगा? पशु चिकित्सक होगा। तो पशु चिकित्सक को लाएं, घर पे बुलाएं, उसको दिखाएं जानवरों को कि उससे कि उनके जानवरों को कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है ना। तो इस तरह की चीजें यहां पर करने से क्या होगा कि पशुओं के रोगों से बच जाएंगे। तो हम लोगों ने देखा किसके बारे में, पशुपालन के बारे में देखा। अभी हम लोग किसके बारे में देखेंगे, अब हम लोग देखेंगे मुर्गी पालन के बारे में। किसके बारे में देखेंगे, कुक्कुट या फिर मुर्गी पालन के बारे में देखेंगे, जिसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं, पोल्ट्री फार्मिंग कहते हैं, ठीक। तो ये जो कुक्कुट पालन है ये क्या करते हैं, ये जो मुर्गी है या जो ये मुर्गी पालन में क्या देते हैं, ये अंडे देते हैं, ठीक है ना। तो अंडे का उत्पादन करते हैं ये, और किसका उत्पादन करते हैं, मांस का। तो मुर्गों से क्या मिलता है, मुर्गे या मुर्गी से क्या मिलता है, अंडे मिलते हैं और मांस भी मिलता है ना, चिकन खाया जाता है, तो इनसे मांस का भी उत्पादन होता है। तो इसके उत्पादन को बढ़ाने के लिए क्या किया जाता है, मुर्गी पालन किया जाता है। इसलिए कुक्कुट पालन में उन्नत मुर्गी की नस्लें विकसित करी जाती है कि जो मुर्गी की नस्लें हैं वो कैसी हों, बढ़िया हों, जिससे जो इन मुर्गी के द्वारा जो देने वाले अंडे हैं वो अंडे भी बढ़िया हों, अच्छे हों, है ना, हेल्दी हों, और जो इनका मांस है वो भी अच्छा हो, ठीक है। इसलिए इनकी नस्लें भी कैसी होनी चाहिए, उन्नत किस्म की नस्लें होनी चाहिए। अंडों के लिए अंडे देने वाली जो नस्लें हैं, जो मुर्गी पालन है उसके लिए किया जाता है, और मांस के लिए ब्रॉयलर को पाला जाता है, ठीक। तो अंडे देने के लिए जो अंडे देने वाली मुर्गी है वो कौन सी है, लेयर है। कौन सी है, लेयर, मतलब ये क्या है, एक मुर्गी की नस्ल है। और अगर हमको मुर्गी से अंडे नहीं, हमको क्या चाहिए, मांस चाहिए, है ना। तो मांस के लिए फिर हम किस, कौन सा, किस किस्म की मुर्गी का पालन करेंगे, तो वो ब्रॉयलर हो जाएगी, ठीक। तो यहाँ पे अलग अलग किस्में हैं, एक लेयर है और दूसरी ब्रॉयलर है। तो ब्रॉयलर किस्म की जो मुर्गी है इसका पालन कब किया जाएगा, जब क्या चाहिए हो, मांस चाहिए हो। वहीं जो लेयर मुर्गी पालन है ये कब किया जाएगा, जब अंडे चाहिए हो, ठीक है। तो यहां पर इसको हम लोग समझेंगे। अब ये जो कुक्कुट की जो देसी नस्लें हैं, देसी मतलब जो भारत की नस्लें हैं, जब इसकी बात करेंगे तो असील और बरासा, बस असील और बसारा, ये दो क्या हैं, इसकी नस्लें हैं जो देसी नस्लें हैं, ठीक है ना। ये नस्लें मांस का अच्छा उत्पादन देती हैं, ठीक है, लेकिन अंडे देने की क्षमता क्या हो जाती है, कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, मांस का उत्पादन ज्यादा हो रहा है। और हमने क्या बताया, अगर आपको मांस का अगर उत्पादन करना है, अगर आपको मांस के लिए मुर्गी पालन करना है, तो फिर किस किस्म की मुर्गी का पालन किया जाएगा, ब्रॉयलर का किया जाएगा, लेकिन फिर वो अंडे कम देंगी। और अगर ऐसी मुर्गी पालन करना है कि आपको अंडे ज्यादा मात्रा में चाहिए, है ना, मांस तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन अंडे ज्यादा मात्रा में चाहिए, चाहे भले वो हेल्थ में कम हो, दुबली पतली हो, जिससे उनका मांस कम हो। तो अंडे के लिए अगर आपको व्यापार करना है, मुर्गी पालन करना है, तो फिर कौन सी मुर्गी चाहिए आपको, लेयर किस्म की वहां पर आपको मुर्गी वाली नस्ल चाहिए होगी, ठीक। तो जो देसी नस्ल है वो क्या है, असील और बसारा। ये असील और बसारा क्या है, ये देसी नस्ल की मुर्गियां हैं और ये क्या करती हैं, ये मांस का उत्पादन ज्यादा करती हैं, ठीक है। और अंडे देने की क्षमता क्या हो जाती है, लेकिन कम हो जाती है। मुर्गी का जो भार है वो सामान्यतः चार से पांच केजी का होता है और मुर्गियों का तीन से छह केजी होता है, ठीक। तो जो भार इनका कितना होगा, चार से पांच केजी होगा, ठीक। वहीं हम बात करेंगे पीला, याकूब, नूरी और काजल क्या है, इनकी सामान्य नस्लें हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आप यहां पर इसको याद रखेंगे।
आगे बढ़ते हैं। अब देसी नस्ल की बात तो कर ही ली, अब बात करते हैं विदेशी नस्लों की। किसकी बात करते हैं? विदेशी नस्लों की बात करते हैं। जब विदेशी नस्लों की बात करेंगे तो यहां पर हमको दो तरह की दिख गई, एक हमको दिख गई व्हाइट लेग हॉर्न और दूसरी दिख गई रोडे आइसलैंड रेड। अगर इनका हम लोग चित्र देखेंगे तो ये कुछ इस तरह की दिखती हैं, ठीक है, कुछ इस तरह की दिखती है। और ये विदेशी नस्ल वाली मुर्गियां हैं। कहां की है? ये विदेशी नस्ल वाली मुर्गियां हैं। ये जो मुर्गी है, ये वाली, ये वाली जो आपको मुर्गी दिखाई दे रही है, ये कौन सी मुर्गी है? ये है लैन लेग हॉर्न। कौन सी है? लेग हॉर्न। ये एक प्रचलित विदेशी नस्ल है जो लंबे सफेद अंडे उत्पन्न करती है। उनके छोटे शारीरिक आकार के कारण कम भोजन की आवश्यकता होती है, ठीक है, भोजन भी कम करेंगे। देखो अगर शारीरिक आकार देखेंगे तो शारीरिक आकार कैसा कम है, शारीरिक आकार कैसा है? कम है, ठीक है ना। तो इनका जो शारीरिक आकार है वो छोटा होता है, इस वजह से कम भोजन की आवश्यकता होती है। और लेकिन ये क्या है, लंबे और सफेद अंडे उत्पन्न करती हैं, ठीक। वहीं जब हम बात करेंगे आइसलैंड रेड की, तो ये जो नस्ल है ये प्रायद्वीप मतलब कि यूएसए में पाई जाती है और इनसे मांस का उत्पादन अच्छा होता है, अच्छा मांस और अंडे भी ज्यादा मात्रा में ये देती हैं, ठीक। तो अच्छे मांस का उत्पादन करेंगी और अंडे भी इस नस्ल की जो मुर्गी है, जो विदेशी नस्ल है, ये, ये मांस के साथ साथ अंडों का उत्पादन भी क्या करेंगी, ज्यादा मात्रा में करेंगी, ठीक। अब इनकी किस्मों में सुधार किस तरीके से किया जा सकता है, तो हमने आपको बताया था जो असील है ये कैसी है, ये देसी नस्ल है, जबकि जो लेग हॉर्न है ये विदेशी नस्ल है, ठीक। देखो ना, लेग हॉर्न कैसी है, विदेशी है। और असील की अगर बात करेंगे, अगर असील की बात करेंगे तो देखो ये लिखा है असील कैसी नस्ल है, ये देसी नस्ल है। तो असील, बसारा, पीला, याकूब, नूरी और काजल, ये कैसी नस्ल है, ये देसी नस्लें हैं, ठीक। तो जो असील है वो देसी है और जो लेग हॉर्न है वो, वो विदेशी नस्ल है। इनमें क्या कराया जाएगा, क्रॉस breeding करवाया जाएगा, मतलब संकरण करवाया जाएगा। क्या करवाया जाएगा, संकरण करवाया जाएगा। और जब संकरण करवाया जाएगा तो इससे नई किस्म की जो नस्लें हैं वो उत्पन्न होंगी। तो किसके किसके बीच में क्रॉस कराया जा रहा है, जो एक देसी मुर्गी की नस्ल है, क्या नाम है, असील, और विदेशी जिसका क्या नाम है, लेग हॉर्न, इनके बीच में क्या कराया गया, संकरण कराया गया। मतलब, मतलब इसका जीन लिया गया और इसका जीन लिया गया, दोनों के जीन को आपस में क्या कर दिया गया, मिक्स कर दिया गया, और उससे एक नई, उससे एक नई किस्म की, एक नई नस्ल मुर्गी की पैदा होगी। और उससे क्या होगा, उससे क्या होगा कि ये जो विदेशी नस्ल लेगहॉर्न है, इसका शरीर कैसा होता है, इसका जो शारीरिक आकार है वो छोटा होता है, जिसके कारण कम भोजन की आवश्यकता होती है। तो इससे इनका, इससे क्या होगा, मांस तो कम मिलेगा लेकिन अंडे आपको क्या मिल जाएंगे, जो अंडों का उत्पादन बढ़िया हो जाएगा। अब वही जो असील है, इसका शरीर कैसा है, इसका शरीर हेल्दी है, है ना। तो अब हेल्दी शरीर वाले, जिसका शरीर ज्यादा हेल्दी है, और जो विदेशी नस्ल लेग हॉर्न है ये अंडे का उत्पादन कर रही है, दोनों के जीन को लेकर के मिक्स कर दिया गया और इससे इस संकरण के द्वारा जो नई नस्ल की जो मुर्गी मिलेगी उसका शरीर भी कैसा होगा, वो शरीर भी तगड़ा होगा जिसमें ज्यादा मांस होगा और अंडे भी ज्यादा मात्रा में अच्छा उत्पादन अंडों का होगा, ठीक है ना। उसके लिए निम्न आवश्यकताएं क्या-क्या हैं, उसमें अनुकूलता होनी चाहिए, उच्च ताप सहने की क्षमता होनी चाहिए और अंडों के उत्पादन के लिए आवास में सुधार चाहिए, चूजों की संख्या और गुणवत्ता और देखभाल में कम लागत की आवश्यकता। ये सारी की सारी क्या है बेटा, ये सारी की सारी इनकी निम्न आवश्यकताएं हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख रहे हो कि यहाँ पर क्या किया जा रहा है, एक बहुत बड़ा ये फॉर्म है और यहाँ पर मुर्गी पालन किया जा रहा है। और ये कौन सी मुर्गी है, ये लेग हॉर्न वाली मुर्गी है जो कि क्या है, विदेशी नस्ल है, ठीक। अब हम बात करेंगे, बात करेंगे अंडे के बारे में, बात करेंगे ब्रोलर्स के बारे में और बात करेंगे उनके मुर्गों की देखभाल के बारे में, ठीक। जो अंडे देने वाले हैं ये क्या है, ये चिक है, इनका महत्वपूर्ण लक्षण है ये अंडे देते हैं। और हमने आपको बताया था जो मुर्गी अंडे देती है उसको क्या कहते हैं, लेयर कहते हैं। क्या कहते हैं, लेयर कहते हैं। तो ये जो लेयर है ये 20 सप्ताह की आयु में अंडे देने लगती है। जो लेयर नामक ये मुर्गी है ये 20 सप्ताह में अंडे देने लगती है और 500 दिनों तक अंडे प्रदान करती है। जो अंडे के आकार हैं, जो वजन है, जो शरीर का भार है, जो खाद्य निपुणता है, अंडे का जो परिमाण है, जो कवच का रंग है आदि, ये जो लक्षण हैं ये उच्च संकर नस्लों में पाए जाते हैं। कहां पाए जाते हैं? उच्च संकर नस्लों में पाए जाते हैं। और कितने अंडे देते हैं? लगभग ये 500 दिनों तक अंडे दे, दे देंगे। और अंडे देना चालू कब करते हैं? अंडे देना कब चालू करेंगे? 20 सप्ताह में। 20 सप्ताह की आयु में ही ये अंडे देना चालू कर देंगे, ठीक है। 20 सप्ताह की आयु में ही अंडे देना चालू कर देंगे और 500 दिनों तक क्या करेंगे, अंडे देंगे, ठीक। कौन सी किस्म है बेटा ये? लेयर, जो क्या देगी, अंडे का उत्पादन करेगी। लेकिन अगर हम बात करेंगे ब्रोलर्स की, तो जो ब्रोलर्स है ये मांस का उत्पादन करते हैं। किसका? मांस का, ठीक है। आवास, पोषण तथा पर्यावरणीय आवश्यकताएं इनके ध्यान देने योग्य हैं। इस हेतु क्या है, इनका जो वजन है वो कितना, 700 ग्राम से लेकर के 1.5 किलोग्राम तक होता है। और ये क्या देते हैं, मांस देते हैं। क्या देते हैं बेटा? मांस देते हैं। और अगर मांस के लिए अगर मुर्गी पालन किया जाएगा तो वो मुर्गी की कौन सी नस्ल होगी, वो होगी ब्रोलर्स। और अगर अंडे के लिए अगर मुर्गी पालन किया जाएगा तो वो कौन सी नस्ल होगी बेटा, लेयर, ठीक है। अगर हम बात करेंगे बेटा कुक्कुट देखभाल की, अगर इनके देखभाल की बात करेंगे तो उसके लिए तापमान, इनका आवास और साफ सफाई पर ध्यान देने की आवश्यकता है। जो चूजे की अवस्था है वो वर्धन काल है, इसे ग्रोवर्स कहते हैं, ये ग्रो करते हैं। और जो लेयर्स हैं वो क्या देते हैं, वो अंडे देते हैं, ठीक है। इनका जो आवास, इनका शरण, इनका जो खाद्य पदार्थ है वो ब्रोलर के आहार में प्रोटीन, वसा अधिक मात्रा में होता है। अगर ब्रोलर्स की बात करेंगे, अगर ब्रोलर्स की बात करेंगे तो इनके आहार में प्रोटीन ज्यादा होगा और वसा ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि इनको मांस के लिए ही इनका मुर्गी पालन किया जाता है। लेकिन अगर लेयर्स की बात करेंगे, अगर लेयर्स की बात करेंगे तो अधिक और स्थान की आवश्यकता होती है, अधिक स्थान की आवश्यकता होती है और उचित प्रकाश की आवश्यकता होती है। और जो ग्रोवर्स हैं, ग्रोवर कौन है बेटा? चूजे। ग्रोवर्स कौन है? ग्रोवर्स कौन है? ये चूजे है ना, चूजे को क्या कहा जाता है? ग्रोवर्स कहते हैं। तो जो चूजे हैं उनको भी खुले स्थान पर रखना चाहिए, जिससे कि खुले स्थान में रहेंगे, खुले वातावरण में रहेंगे, उनकी भी ग्रो जो है, उनकी जो वृद्धि है, जो शारीरिक वृद्धि है वो भी अच्छी होगी। ठीक, तो ये हम लोगों ने देखा मुर्गी पालन के बारे में। अब हम यहाँ पर किसके बारे में चर्चा करेंगे? रोग के बारे में चर्चा करेंगे। पक्षियों में या मुर्गियों में होने वाले जो रोग हैं उनकी चर्चा करेंगे। तो रिडर पेस्ट हमने आपको बताया ही था अभी पहले, ठीक है ना। फाउल पॉक्स, फाउल हैजा, एस्परजिलोसिस, ये जो रोग हैं किसके द्वारा हो सकते हैं? विषाणुओं के द्वारा भी हो सकते हैं, जीवाणुओं के द्वारा भी हो सकते हैं, कवक के द्वारा भी हो सकते हैं और परजीवी के कारण भी हो सकते हैं। वहीं अगर ये सब अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीव ना हो तो फिर पोषणहीनता के कारण भी हो सकते हैं। पोषणहीनता का मतलब क्या है बेटा? कि पोषण की कमी की वजह से। किसकी वजह से? पोषण की कमी की वजह से। अगर आप बात करोगे विषाणुओं के द्वारा होने वाले रोग कौन-कौन से हैं, तो विषाणुओं के द्वारा होने वाले रोग रिडर पेस्ट। कौन सा रोग है? रिडर पेस्ट, जिसमें क्या होता है, ये जो पक्षी है, जो मुर्गी है, इनमें क्या हो जाता है, कब्ज जमने लगता है, दस्त आने लगती है और भूख में कमी हो जाती है। वहीं ये जो फाउल पॉक्स नामक रोग है, एक तो ये हो गया रिडर पेस्ट, एक ये क्या है, फाउल पॉक्स। तो ये जो फाउल पॉक्स नामक रोग है, इनके पंखों पर क्या हो जाते हैं, चकत्ते बन जाते हैं, ठीक है ना। अगर जीवाणुओं के द्वारा होने वाले रोग की चर्चा करेंगे तो कौन सा रोग है बेटा? फाउल हैजा, ये लिखा है फाउल हैजा, ठीक है ना। ये जो फाउल हैजा, इसमें क्या होगा, बुखार आ जाएगा और दस्त लग जाएंगे, ठीक। वहीं अगर बात करोगे बेटा फफूंदी के द्वारा, कवक के द्वारा होने वाले रोग की, तो कवक के द्वारा होने वाला रोग कौन सा है बेटा? एस्परजिलोसिस, ये लिखा है एस्परजिलोसिस, ठीक। चार तरह की बीमारियां हैं, रिडर पेस्ट, फाउल पॉक्स, ये दोनों ही किसके द्वारा होती है? विषाणुओं के द्वारा। फाउल हैजा किसके द्वारा होता है? जीवाणुओं के द्वारा। और एस्परजिलोसिस किसके द्वारा होता है बेटा? फफूंदी के द्वारा होता है। और एस्परजिलोसिस में क्या होता है? श्वास में दिक्कत आने लगती है, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे इसकी, अब हम बात करेंगे मछली उत्पादन की। हम लोगों ने पशुपालन की बात कर ली, हम लोगों ने मुर्गी पालन की बात कर ली, और अब हम लोग किसके बारे में बात करेंगे? मछली उत्पादन के बारे में बात करेंगे, मत्स्य उत्पादन की बात करेंगे। जब मछली उत्पादन की बात करेंगे तो बेटा ये जो मछलियों का पालन है और इनका जो संवर्धन है वो मत्स्य पालन के मुख्य अंग हैं। मतलब क्या करना है, मछलियों को पालना है और इनको संभाल करके रखना है। किस लिए? क्योंकि मछलियों से क्या होता है, इनको बेचा जाता है, लोग इनको भोजन के रूप में इस्तेमाल करते हैं, ठीक। मछलियों के अतिरिक्त जो पंख युक्त मछलियां हैं और जो कवचीय जलीयुक्त जंतु हैं, जैसे कि प्रॉन, जैसे कि मोलस्क, इनको भी मत्स्य पालन में क्या किया जाता है, सम्मिलित किया जाता है। मतलब मत्स्य पालन में हम सिर्फ और सिर्फ मछलियों के बारे में ही नहीं, कुछ ऐसे कवचीय जलीय जंतु हैं जैसे कि प्रॉन, जैसे कि मोलस्का, इनको भी मत्स्य पालन में ही शामिल किया जाता है। मछली उत्पादन के अगर स्रोत की चर्चा करेंगे तो दो प्रकार के स्रोत हमको यहाँ पर पढ़ने को मिलेंगे। जो पहला स्रोत है वो लवणीय या फिर खारे जल का स्रोत है जैसे कि समुद्र, और दूसरे अगर हम बात करेंगे तो अलवणीय या फिर ताजे जल का स्रोत है जो स्वच्छ जल होता है, ठीक है। अगर लवणीय जल की चर्चा अगर हम लोग करेंगे तो जो लवणीय जल है जिसमें लवण पाया जाता हो, मतलब कि नमक, है ना, या फिर जो खारा जल है ये कहाँ मिलेगा, समुद्र में, ठीक। तो जो समुद्र का जो मछली उत्पादन है वो कैसा होता है, लवणीय जल स्रोत होता है। ये जो लवणीय जल स्रोत है इनकी जो मछलियां हैं उसमें कुछ विशेष प्रजातियां पाई जाती हैं। कौन कौन सी विशेष प्रजातियां हो सकती हैं बेटा? प्रॉम, पॉम्फ्रेट, टूना, मेकर्ल, इसके अलावा दो और हैं, सार्डाइन और बॉम्बे डक, ठीक। ये जो है ये किसमें आती है, समुद्रीय मछली उत्पादन में या फिर लवणीय जल उत्पादन में ये मछलियां आएंगी। कौन कौन सी आएंगी बेटा? पॉम्फ्रेट, टूना, मेकर्ल, सार्डाइन और बॉम्बे डक। ये भारत में लगभग 7500 किलोमीटर समुद्री तट हैं और जहां से ये प्रजातियां पकड़ी जाती हैं। और मछली उत्पादन के कैसे स्रोत हैं बेटा? प्राकृतिक स्रोत हैं। कैसे स्रोत हैं? प्राकृतिक स्रोत हैं। वहीं जब आप बात करोगे अलवणीय जल की या फिर ताजे जल के स्रोत की, जहां पे नदियां हैं, नाले हैं, तालाब है या फिर पोखर है, वहां से जो मछली उत्पादन किया जाता है वो ताजे जल का स्रोत या अलवणीय कहलाता है। अब ताजे जल की जो मुख्य प्रजातियां हैं वो कौन सी हैं? कटला, अक्सर इन मछलियों को खाया जाता है, मृगल, रोहू, सिल्वर कॉर्प, ग्रॉस और कॉमन कॉर्प, ठीक। और इन स्रोतों में जो मछलियों का जो संवर्धन है वो यहां पर ताजे जल में किया जाता है, ठीक है ना। और ताजे जल की जो मछलियां हैं वो कौन-कौन सी हैं, यहां पर ये नाम आपको याद करने पड़ेंगे कि जो लवणीय जल में, जो लवणीय जल में जो प्रजातियां वो कौन-कौन सी हैं, पॉम्फ्रेट, टूना, मेकर्ल, मेकर्ल, सार्डाइन और बॉम्बे डक। वहीं अलवणीय जल में या फिर ताजे जल में जो मछलियों का उत्पादन किया जाता है वो कौन-कौन सी मछलियां हैं बेटा? कटला, रोहू, मृगल, सिल्वर कॉर्प, कॉमन कॉर्प और ग्रास, ठीक है। तो ये आपको यहां पर ये मछलियों की नस्ल को, मछलियों की प्रजातियों को याद करना पड़ेगा कि जो दो प्रकार के जो स्रोत हैं वो एक लवणीय और अलवणीय हैं। तो लवणीय जल में कौन-कौन सी मछलियों को का उत्पादन किया जाता है और अलवणीय में कौन-कौन सी मछलियों का उत्पादन किया जाता है।
ठीक, तो इस तरीके से हम लोग देखेंगे क्या किया जाता है, मछली उत्पादन किया जाता है। जो समुद्री एरिया है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, लवणी, लवणीय जल कहते हैं, जिसमें लवण ज्यादा होता है, तो समुद्र में इस तरीके से जाल बिछा करके कई लोग क्या करते हैं, मछली पकड़ते हैं, है ना। वहीं ये जो आप चित्र देख रहे हो तो ये सब मछलियां कहाँ पाई जाती हैं, ये अलवणीय जल में है और ये लवणीय जल में मछलियां हैं, जिनको क्या किया जाता है, जिनको पकड़ करके मछली उत्पादन किया जाता है। ठीक, अब मिश्रित मछली संवर्धन क्या है इसके बारे में समझेंगे। मिश्रित मछली संवर्धन क्या है, तो जब पांच से छह प्रजातियों को, मिश्रित का मतलब क्या है, मिक्स कर देना। जब पांच से छह प्रजातियों को मछली का संवर्धन एक ही, एक ही जल क्षेत्र में किया जाता है, पांच से छह, पांच से छह प्रजातियों को मछलियों का संवर्धन एक ही जल में किया जाएगा, एक ही जल क्षेत्र में किया जाता है, तब इसे क्या कहते हैं, तब इसे मिश्रित संवर्धन कहते हैं। इस प्रक्रम में मछलियों की ऐसी प्रजातियों को चुना जाता है जो भिन्न भिन्न प्रकार के आहार लेती है, जैसे कि कटला। अब ये जो कटला है ये अपना भोजन जल के सतह से लेगी। कहां से लेगी? जल के सतह से, मतलब ऊपरी वाले हिस्से से। वहीं जो रोहू है ये जल के मध्य से अपना भोजन लेगी। ये जो मृगल है और ये जो कॉमन कॉर्प है ये कहां लेगी? जल की तली से अपना भोजन लेगी। तो एक हो गया जल का ऊपरी भाग, एक हो गया जल का मध्य भाग और एक हो गया जल का निचला वाला हिस्सा, जल का तली वाला हिस्सा। तो ये अलग-अलग जो है नस्लों की अलग-अलग प्रजातियों की मछलियां हैं जिनका भोजन लेने का जो स्रोत है, है तो एक ही जल में लेकिन अलग-अलग जगह पर है। जो कटला है वो, वो जल की सतह से ले रही है, ठीक। जो रोहू है वो मध्य भाग से ले रही है, जो मृगल और कॉमन कार्प है ये जल की तली से ले रही है। तो इस प्रकार जो आहार के लिए उनमें कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होती है और इस तरह से एक ही जल में पांच से छह प्रजातियों की जो मछलियां हैं उनका संवर्धन आसानी से किया जा सकता है, उनका जो उत्पादन है वो आसानी से किया जा सकता है। और इस प्रकार का जो मछली उत्पादन है, इस प्रकार का जो मछली संवर्धन है उसको क्या कहते हैं, मिश्रित मछली संवर्धन कहते हैं। अब बेटा मिश्रित मछली संवर्धन के लाभ क्या है, अगर इसके लाभ की चर्चा करी जाएगी, इसके लाभ की चर्चा करेंगे तो जो मिश्रित संवर्धन में इस तरह की जो प्रजातियां हैं उनका चयन किया जाता है जो अपना भोजन जल स्रोत के भिन्न भिन्न क्षेत्रों से ग्रहण कर सके, जिससे कि उनमें क्या ना हो, कोई प्रतिस्पर्धा ना हो, भोजन के लिए कोई प्रतिस्पर्धा ना हो, ठीक है ना। इस प्रकार लाभ यह है कि मछलियों के लिए कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होती है। क्या नहीं होती? कोई प्रतिस्पर्धा, कोई कंपटीशन नहीं होता है। और जल के, जल स्रोत के प्रत्येक क्षेत्र के आहार का उपयोग भी आसानी से हो जाता है। तो एक ही जल का, एक ही जल में जो अलग अलग जगह पर स्रोत है, हर एक स्रोत का भी उपयोग कर लिया जाएगा और उनके उत्पादन में इससे क्या होगा, वृद्धि भी होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मछलियों की प्रजातियां भी ज्यादा हैं और उनके स्रोत भी अलग अलग हैं और जल भी एक ही जगह है। तो ये मिश्रित जो मछली संवर्धन है, इससे क्या होता है, कई तरह के लाभ यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं। ठीक, तो ये था बेटा मछली उत्पादन के बारे में। अब हम आगे और लास्ट पॉइंट की चर्चा करेंगे जो किसका उत्पादन है, मधुमक्खी का पालन है। ठीक है ना, मधुमक्खी का पालन किस तरीके से किया जाता है, तो बेटा यह वह कला है जिसमें मधुमक्खियों की कॉलोनी को, मधुमक्खियों की कॉलोनी को एक बड़े पैमाने पर रखा और संभाला जाता है और उसकी देखभाल करते हैं ताकि बड़ी मात्रा में क्या प्राप्त किया जा सके, शहद को प्राप्त किया जा सके। अगर शहद की बात करेंगे बेटा तो शहद में जो शर्करा है वो 20 से 24 प्रतिशत होती है, जो नमी है, जो मॉइस्चर है वो 60 से 80 प्रतिशत होता है और जो खनिज है वो 0.2 से 0.3 प्रतिशत। इसके अलावा आपको विटामिन मिल जाएगा, कुछ एंजाइम मिल जाएंगे और कुछ पॉलन ग्रेन वहां पर आपको मिल जाएंगे। ठीक है ना, तो मधुमक्खी पालन से हमको मिलता क्या है, हमको मिलता है शहद। और जब शहद जो मिलता है इसमें क्या क्या है, तो शहद मीठा होता है, इसका मतलब शुगर होती है। कितनी शुगर होती है, 20 से 24 परसेंट शुगर होती है। इसके अलावा नमी होती है, नमी का मतलब कुछ वहां पर जल भी मिलता है, 60 से 80 प्रतिशत वहां पर जल होता है। थोड़ा बहुत हमको खनिज भी मिल जाएगा, थोड़े से विटामिन मिल जाएंगे, थोड़े से विकर मतलब थोड़े से एंजाइम मिल जाएंगे और कुछ पॉलन ग्रेन्स भी मिल जाएंगे। तो इस तरीके से क्या किया जाता है बेटा, मधुमक्खियों का पालन किया जाता है। अब मधुमक्खियों की जब प्रजातियों के बारे में चर्चा करेंगे, जब मधुमक्खियों की प्रजातियों के बारे में चर्चा करेंगे तो यहां पर कौन कौन सी प्रजाति होती है, एक होती है बेटा एपिस डार्सेटा। जो एपिस डार्सेटा ये कैसी है, ये जंगली मक्खी है। ठीक, एपिस इंडिका ये भारतीय मधुमक्खी है। एपिस फ्लोरी, एपिस फ्लोरिया ये छोटी मधुमक्खी है। और एक और है जो एपिस मेलफेरा, ये कैसी है, ये यूरोपियन मधुमक्खी है। ठीक है ना, इसे आसानी से पाला जा सकता है। जो एपिस जो एपिस मेलफेरा है इसको आसानी से पाला जा सकता है, आसानी से इसको पाला जा सकता है। और ये कौन सी मधुमक्खी है बेटा, ये यूरोपियन है। अगर भारतीय, अगर अगर भारतीय मधुमक्खी की बात करी जाएगी तो भारतीय मधुमक्खी कौन सी है बेटा, एपिस इंडिका। इंडिका से लग रहा है इंडिया है ना, और एपिस डॉर्सेटा ये है, ये जो है जंगली मधुमक्खी है। ठीक, अब ये बेटा कॉलोनी बनाकर किस तरह से रहती हैं, किस तरह से ये कॉलोनी बनाकर रहती हैं, ये कॉलोनी बना कैसे रहती है? बेटा ये तीन प्रकार की हैं। कितने प्रकार की हैं? तीन प्रकार की होती हैं। एक होती है रानी, ठीक, जो कि सिर्फ केवल एक मादा होती है, बाकी सब क्या होते हैं? वर्कर, मतलब जो काम करने वाले होते हैं। ये बीस हजार से तीन हजार भी क्या हैं? मादाएं ही हैं, मतलब ये भी फीमेल हैं। जो रानी है वो भी फीमेल है और जो वर्कर है वो भी क्या है? फीमेल है। और एक ही कैसा होता है? ड्रोन होता है, जो क्या होता है? नर होता है, अर्थात मेल होता है, ठीक। तो एक मेल होगा जो क्या होगा, जिसको हम लोग ड्रोन बोलेंगे, बाकी सब क्या होंगे? वर्कर होंगे जो कि फीमेल होंगी, और उनमें से एक जो फीमेल है वो कैसी होगी? वो रानी होगी। तो यहां पर तीन कैटेगरी आपको देखने को मिल जाती है मधुमक्खियों में, एक रानी, दूसरे वर्कर और एक नर, एक ड्रोन। नर को क्या कहते हैं? ड्रोन कहते हैं, ठीक। तो एक नर हो जाएगा, एक रानी हो जाएगी, बाकी सारे क्या होंगे? वर्कर होंगे। और ये जितने भी वर्कर होंगे ये मेल नहीं होंगे, क्या होंगे? ये जितने भी वर्कर हैं ये सारे के सारे फीमेल होंगे, ठीक है। अब शहद की उच्च प्राप्ति के लिए क्या क्या किया जा सकता है? शहद की उच्च प्राप्ति के लिए कौन कौन से प्रबंधन किए जा सकते हैं? तो बेटा जो एपिस मेलफेरा है, ये आपको दिखाया था, एपिस मेलफेरा कहाँ है? ये जो कहाँ पाई जाती है? यूरोपियन मधुमक्खी है, और इसको आसानी से उसको पाला जा सकता है। तो जो एपिस मेलफेरा है इसमें लक्षण बहुत अच्छे होते हैं, जैसे कि ये नरम स्वभाव की होती है, काटती नहीं है, ठीक है ना, शहद भी बहुत ज्यादा मात्रा में इकट्ठा करने की योग्यता रखती है। तो इनको पालने के लिए, मधुमक्खी पालन करने के लिए क्या-क्या प्रबंधन किया जा सकता है? दो, जो चारागाह या जो फ्लोरा है इसको बनाना चाहिए, मधुमक्खी का छत्ता वहां से प्राप्त किया जा सकता है, एपेरी लोकेशन, उनकी लोकेशन सही होनी चाहिए, हनी फ्लो तथा सीजन जिसमें शहद इकट्ठा होता है, स्वार्मिंग जिसमें कम स्वार्मिंग क्या होता है, लाभदायक होता है, किस्म की छटाई करना, ठीक है, और रोग, रोग का मतलब क्या होगा, जीवाणुओं और विषाणुओं से मधुमक्खियों को रोग फैलाने से रोकना, ठीक है ना। तो इन सारी चीजों पे अगर हम लोग ध्यान देंगे तो उससे क्या हो जाएगा, जो मधुमक्खी का जो पालन है वो बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा, ठीक। तो आज हम लोगों ने यहां पर किन किन पॉइंट को डिस्कस किया, आज हम लोगों ने यहां पर जितने भी पॉइंट डिस्कस किए वो कौन कौन से थे? तो उसमें पहला था पशुपालन, उसमें पहला क्या था? पहला था पशुपालन। फिर इसके बाद पशुपालन में चर्चा करी, फिर इसके बाद हम लोगों ने चर्चा करी किसके बारे में, मुर्गी पालन में। फिर इसके बाद हम लोगों ने चर्चा करी मछली उत्पादन, और फिर सबसे आखिरी में हम लोगों ने देखा मधुमक्खी पालन के बारे में, ठीक। तो ये जो चार पॉइंट थे आज हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस किया। आई होप कि आपको सारे पॉइंट यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। खाद्य संसाधनों में सुधार एक जो बहुत ही छोटा चैप्टर था जिसको हम लोगों ने आज दो लेक्चर में खत्म किया। पहले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि फसल का प्रबंधन किया किस तरीके से किया जा सकता है, फसल की सुरक्षा में प्रबंधन किस तरीके से कर सकते हैं, उनके उत्पादन में किस तरीके से प्रदर्शन, किस तरीके से प्रबंधन किया जा सकता है, ठीक है। वहीं आज दूसरे लेक्चर में हम लोगों ने पशुपालन और मधुमक्खी पालन, मुर्गी पालन, मत्स्य पालन मतलब कि मछली पालन, इनकी चर्चा करी, ठीक है। तो इस चैप्टर में इतना ही था, जो पॉइंट थे उनको हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। ये चैप्टर यहां पर खत्म हो जाता है, फिनिश हो जाता है। अभी इसका एक और लेक्चर लेकर के आएंगे जिसमें हम लोग ये देखेंगे कि क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं और आंसर को किस तरीके से लिखना है। अभी हम लोगों ने कुछ कुछ पॉइंट के बारे में इसको देखा है कि पशुपालन क्या होता है, ठीक है ना, गाय की कौन कौन सी नस्लें हैं, भैंस की कौन कौन सी नस्लें हैं, ठीक है ना, संकरण क्या है और संकर नस्लें क्या है, संकर नस्ल में किस किस नस्ल की भैंसों को लेकर के कौन कौन सी नस्ल बनाई जाती है, ठीक है ना। वही भैंस में मुर्गा भैंस के बारे में हम लोगों ने देखा, विदेशी नस्लों के बारे में हम लोगों ने देखा, ठीक है। इसके अलावा हम लोगों ने मुर्गी पालन के बारे में देखा, हम लोगों ने मधुमक्खी पालन के बारे में छोटे छोटे पॉइंट्स के तहत हम लोगों ने उसको डिस्कस किया। अभी जो अगला एक और, और अंतिम जो लेक्चर लेकर के आएंगे वो क्वेश्चन के रूप में लेकर के आएंगे, एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। तो एग्जाम में, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन किस तरीके से आ सकते हैं, आपको उन क्वेश्चंस को किस तरीके से लिखना है, उसके माध्यम में अब जो है एक और लेक्चर लेकर के आएंगे खाद्य संसाधनों में सुधार। यहां दो लेक्चर में ये चैप्टर जो है क्या हो जाएगा, खत्म हो जाता है। अब इसका तीसरा लेक्चर क्वेश्चन के रूप में आएगा, ठीक है। तो कमेंट करके बताइएगा कि आपको आज का लेक्चर कैसा लगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।